हेलो गाईज स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल लेंड नॉलेज में लंबे इंतजार के बाद दिल्ली मुंबे एक्स्प्रेस वे को यातायात के लिए खुला जा रहा है परधान मंत्री नरिन मोदी 12 फर्वरी को राजिस्थान के दोसस में एक्स्प्रेस वे राष्ट को समर्पित करेंगे इससे पहले सड़कपरिवन मंत्राले ने नेशनल हाइवे अथोर्टी ओफ इंडिया द्वारा निर्धारित टोल दरों के परस्ताव को मंजूरी दे दी है सुरू में 2 रुपे 19 पैसे प्रती किलोमेटर के हिसाब से टोल वसुला जाएगा लेकिन जैसे ही एक्सप्रिस्वे का अगला चरन यातायत के लिए खुलेगा तो दरों को संसोधित कर बढ़ा दिया जाएगा एन एच ए आई के अधिकारियों को कहना है कि दिल्ली से मुंबई तक 1380 किलोमेटर लंबा एक्सप्रिस्वे बनना है जिसमें से 275 किलोमेटर का पहला चरन यातायत के लिए खुला जा रहा है इसलिए टोल दरों का परस्ताव करीब 6 महने पहले ही मंत्रायलाय को भेजा था जिसे मंजूरी मिल गई है कुछ दिनों बाद यह भी अधिसुचना जादी की जाएगी कि कहां से कहां तक कितना टोल लिया जाएगा अभी टोल वसूली करने की तिथी निधर्ट नहीं है NHAI के अधिकारियों को कहते हैं कि मंत्राले की तरफ से तै किया जाएगा कि कब से टोल वसूली होनी है Expressway को यातयात के लिए खोले जाने के बाद दिल्ली के लोगों को अलवर, दोसा, जैपूर समेथ आसपास की जिल्लों तक जाने में आसानी होगी दिल्ली में रहने वाले लोग धोलक हुआ होते हुए NH8 के रास्ते गुरुगराम तक जाएंगे जहां से सोहना, गुरुगराम लिंक हाईवे से दिल्ली मुंबई Expressway तक जा सकेंगे वही मार्च 2024 में आस्रम के पास गोल चक्कर पार्क से दिल्ली मुंबई Expressway को जोड़ने वाला छै लैन का कनेक्टर भी आतरात के लिए खुल जाएगा